दोस्तों स्टडी इक्यानवे के यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज आप सभी के समक्ष मध्यकालीन भारत के इतिहास में अगले टॉपिक को लेकर हाजिर हूं। दोस्तों हम सब चर्चा कर रहे थे स्वतंत्र राज्यों के उदय के बारे में। जी हां दोस्तों, दिल्ली सल्तनत जब चल रहा था दिल्ली में, या जिसे हम सल्तनत काल कहते हैं, वहां पर दोस्तों जो पांच वंश काम कर रहा था, पहला था गुलाम वंश, बाद में खिलजी वंश, उसके बाद तुगलक वंश, उसके बाद सैयद वंश, उसके बाद लोधी वंश। इन वंशों के दौरान जब ये राजपाट कर रहे थे दिल्ली सल्तनत पर, तो उसी दौरान दोस्तों बहुत सारे राज्यों ने, बहुत सारे छोटे छोटे क्षेत्रों ने अपनी स्वतंत्रता घोषित कर दी थी, यानी इनसे आजाद हो गए थे। तो उन्हीं के बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं। पहले नंबर पे मैंने आपको बताया था दोस्तों कश्मीर के बारे में, फिर पढ़ाया था बंगाल के बारे में, और उसके बाद दोस्तों अब आ चुके हैं दोस्तों मालवा। मालवा के बाद दोस्तों जब आप आगे बढ़ेंगे दोस्तों, ये मालवा वाला क्लास है, इसमें हम चर्चा करेंगे दोस्तों Rupmati और Baj Bahadur. ये दोस्तों एक अधूरी प्रेम कहानी है, आज उस अधूरी प्रेम कहानी को भी हम लोग याद किया जाएगा। बहुत शानदार सा लेक्चर होगा आज का, पढ़ करके आपको बहुत मजा आएगा। याद रखेगा आज हमारा साठवां दिन है, ठीक है, यानी लगातार इतिहास को पढ़ते हुए साठ दिन बीत चुका है। और इस दौरान दोस्तों हम प्राचीन इतिहास की क्लास को पूरी तरह से समाप्त करके मध्यकालीन पर आ चुके हैं। पिछला पैंतालीस लेक्चर जो था वो प्राचीन इतिहास का था, उसके बाद छियालीसवें नंबर से हम जो है मध्यकालीन भारत के इतिहास को पढ़ रहे हैं। और आज की क्लास अगर आप देख लेते हैं तो आपके पूरे के पूरे अठारह सौ सवाल, वाह भाई वाह, गजब का सर, अठारह सौ बेहतरीन सवाल हमारे कवर हो जाएंगे, क्योंकि आज हम पढ़ने वाले हैं सत्रह सौ इकहत्तर से लेकर के अठारह सौ तक के सवालों को, ठीक है। चलिए देखते हैं कि कौन कौन से इंपॉर्टेंट सवाल आज हमें देखने को मिलते हैं जो आपके परीक्षा के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ध्यान दीजिएगा, स्टडी इक्यानवे के प्लेटफॉर्म से अब फाउंडेशन बैच भी आ चुका है। फाउंडेशन बैच क्या है, अभी जो हम क्लास ले रहे हैं ट्रेलर वाली क्लास है, ठीक है। पूरी पिक्चर देखनी हो दोस्तों तो आपका स्वागत है हमारे फाउंडेशन बैच में। अलग अलग विषय के लिए फाउंडेशन बैच बनाए जा रहे हैं। बार बार आपको एग्जाम देने के लिए अलग अलग कोर्सेज नहीं ज्वाइन करना पड़ेगा। एक बार एक विषय को पढ़ेंगे, कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, उसके बाद चाहे जो परीक्षा दीजिए सवाल तो आने ही आने हैं। जो भी सवाल आएंगे परीक्षा में वो सब के सब आपको क्लास में पढ़ाया गया होगा, ऐसा आपको महसूस होगा। चलिए पहले पढ़ लेते हैं आज की क्लास, खुद आप समझ जाएंगे। ये हमारा हेल्पलाइन नंबर है, किसी तरह की कोई जानकारी चाहिए, कुछ पूछना हो, कैसे बैच ज्वाइन करना है, कितने का बैच है, तो सारी इंफॉर्मेशन आपको यहां से मिल जाएगी। चलिए ध्यान दीजिएगा दोस्तों, आज हमारा साठवां दिन है और क्वेश्चन नंबर सत्रह सौ इकहत्तर से लेकर अठारह सौ तक के सवालों को हम हल कर रहे हैं। और आज हम पढ़ने वाले मालवा के इतिहास के बारे में। मालवा, जी हां दोस्तों, अच्छा मालवा की गंगा किसे कहते हैं, चलो ये बता दो, जियोग्राफी का सवाल है बट है बड़ा इंपॉर्टेंट, ठीक है। मालवा की गंगा किसे कहते हैं, याद रखेगा क्षिप्रा नदी को। सर ये वही क्षिप्रा नदी क्या जिस, जिसके तट पर महाकालेश्वर मंदिर बना हुआ है उज्जैन में? जी हां, मैं उसी क्षिप्रा नदी की बात कर रहा हूं, उसे मालवा की गंगा कहा जाता है। चलिए हम मालवा के उदय होने की बात करते हैं, कब यह मालवा स्वतंत्र हो गया दिल्ली पर राज करने वाले मुस्लिम शासकों के चुंगल से, कब यह आजाद हुआ, उसी से संबंधित सवाल देखेंगे। पहला सवाल लिख रहा है, किस शासक ने मालवा को जीतकर दिल्ली सल्तनत में शामिल कर लिया था। पहले पढ़ते हैं क्या दोस्तों कि मालवा तो शुरू शुरू में जाहिर सी बात आजाद ही रहा होगा, पहले शामिल किसने किया दिल्ली सल्तनत में, तो याद रखेगा दिल्ली सल्तनत में इसे शामिल किया था अलाउद्दीन खिलजी ने। किसने शामिल किया था? अलाउद्दीन खिलजी ने दोस्तों पहली बार किसे जीत करके, मालवा को जीत करके दिल्ली सल्तनत में शामिल कर लिया। सर अलाउद्दीन खिलजी ने जीत के शामिल तो किया, लेकिन कब किया, अगर सवाल आ जाए तो तो याद रखें दोस्तों तेरह सौ पांच ईस्वी में। कब किया था दोस्तों? तेरह सौ पांच ईस्वी में किया था। और उस समय मालवा की राजधानी कहां थी? अगर सवाल पूछे कि मालवा की राजधानी कहां हुआ करती थी तो याद रखेगा मालवा की राजधानी थी मांडू। कहां पे थी दोस्तों? मालवा की राजधानी मांडू थी, ठीक है। मांडू कहां दोस्तों? मांडू मध्य प्रदेश में स्थित है, मांडू मध्य प्रदेश। मालवा कहां दोस्तों? ये भी एम पी में, मध्य प्रदेश में, तो याद रखेंगे। दूसरा इंपॉर्टेंट सवाल लिख रहा है किसके आक्रमण के बाद मालवा में स्वतंत्र राज्य की स्थापना हुई दोस्तों? किसके आक्रमण के बाद? तो याद रखेगा तैमूर का जब भारत पर आक्रमण हुआ था तो तैमूर के आक्रमण के पश्चात, ठीक है, तैमूर के तैमूर के आक्रमण के आक्रमण के आक्रमण के पश्चात ही दोस्तों क्या होता है, याद रखेगा यहां पर क्या होता है, एक स्वतंत्र राज्य के रूप में दोस्तों स्थापित होता है। अच्छा, तैमूर का हमला कब हुआ था भारत पर? तो याद रखेगा तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी में। और तैमूर के द्वारा जीते गए क्षेत्र किसके पास आ गए थे? तो खिज्र खां के पास आ गए थे, आपने पढ़ा होगा, ठीक है, तो भी चीजें आप ध्यान रखेंगे। चलिए खैर आगे बढ़ते हैं, पहले और चीजें देख लीजिए। लिख रहा है सुल्तान नासिरुद्दीन महमूद या फिर मोहम्मद ने किसे मालवा का राज्यपाल नियुक्त किया था? तो सुल्तान नासिरुद्दीन मोहम्मद ने यहां पर मालवा का राजकुमार चुना था Dilawar Khan Gori को। किसे चुना था दोस्तों? नाम क्या था? नाम था Dilawar Khan खां गोरी। सर ये गोरी तो हमने पढ़ा है सर, एक एक गोरी तुम लोगों ने पढ़ा था मोहम्मद गौरी के बारे में। हाँ भाई हाँ, उसी मोहम्मद गौरी की बात कर रहे हैं, ठीक है। शिहाबुद्दीन मोहम्मद शाम उसका पुराना नाम था और वास्तविक नाम था, और बाद में दोस्तों मोहम्मद गोरी के नाम से जाना गया। ये वही मोहम्मद गोरी है, ये वाला नहीं, वो वही मोहम्मद गोरी है जो पृथ्वीराज चौहान के साथ तराइन का प्रथम युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे में, तराइन का द्वितीय युद्ध ग्यारह सौ बानवे में लड़ा था। बाद में जयचंद के साथ चंदावर का युद्ध लड़ा ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में। बारह सौ छह ईस्वी में गोरी की हत्या हो जाती है और उसके द्वारा जो विजित क्षेत्र थे उस पर गुलाम वंश का दौर आता है। गुलाम वंश की स्थापना कुतुबुद्दीन ऐबक ने किया था, ये सारी बातें हम जानते हैं। सर ये गौरी कौन है? ये इसके नाम में गौरी जो लगा है ना, ये गौरी को गौरी का ही वंशज था। सर सच में वंशज था या फिर ऐसे खाली है? नहीं, ये सच में वंशज था। तो याद रखेंगे गोरी का ही वंशज था Dilawar Khan Gori. और सुल्तान नासिरुद्दीन मोहम्मद ने मालवा का इसे क्या बना दिया था दोस्तों? राज्यपाल बना दिया था। कब दोस्तों? लगभग तेरह सौ नब्बे इक्यानवे के दौरान, ठीक है, तेरह सौ नब्बे इक्यानवे के दौरान दोस्तों इसे Dilawar Khan Gori को क्या बना दिया गया था? राज्यपाल बना दिया गया था। आगे चल के यही दिलावर खां स्वतंत्रता की घोषणा कर देगा, ठीक है। देखिए आगे लिख रहा दोस्तों, फिरोज शाह तुगलक के किस सूबेदार ने खुद को स्वतंत्र घोषित कर चौदह सौ एक में मालवा सल्तनत की स्थापना किया? तो वही है दोस्तों Dilawar Khan Gori. कौन है दोस्तों? याद रखेगा दिलावर खां, Dilawar Khan Gori जो है दोस्तों यही वो सूबेदार है जिसने स्वतंत्रता की घोषणा किया था, ठीक है। अच्छा एक चीज और, एक चीज और थोड़ा सा यहां पे आपको ध्यान देने वाली बातें हैं, आप बल्कि यहां दिलावर खां को ना याद करके इसके उत्तराधिकारी को याद कर लीजिएगा। उसका उत्तराधिकारी कौन था दोस्तों? Husain Khan Gori, ठीक है। क्यों, मैं देखिए दोनों सवाल थोड़े से अलग अलग हो जाएंगे, ठीक है। पहले समझिए बात को, मैं आपको समझा दे रहा हूं, ठीक है। नाम क्या दोस्तों? नाम है यहां पर Husain Khan Gori. देखिए सबसे पहले याद रखना है कि मोहम्मद शाह ने क्या कर दिया दोस्तों, नासिरुद्दीन मोहम्मद ने सबसे पहले दिलावर खां को राज्यपाल बना दिया मालवा का, क्योंकि दिल्ली सल्तनत पे तख्त किसका चल रहा था? खिलजी वंश चल रहा था। आपने पढ़ा कि मालवा को खिलजी वंश के अलाउद्दीन खिलजी ने क्या कर लिया था, अपने यहां शामिल कर लिया था। आगे चल के दोस्तों नासिरुद्दीन महमूद आता है और उसने क्या कर दिया, मालवा का राज्यपाल बनाकर Dilawar Khan Gori को भेज दिया। Dilawar Khan Gori जो कि अपने आप को गोरी का वंशज बताता है, हम उसी की बात कर रहे हैं। तेरह सौ नब्बे इक्यानवे में वो राज्यपाल चुन लिया गया। अब उसी का वंश आगे बढ़ रहा है, लेकिन तुरंत दोस्तों स्वतंत्रता की घोषणा नहीं होगी, कम से कम दस साल बाद। नब्बे इक्यानवे में आया था और यहां पे टाइम पीरियड क्या दोस्तों, देखिए चौदह सौ एक, ठीक है। तो अगर हम नब्बे माने तो चौदह सौ एक में दस साल पूरे हो गए, तो चौदह सौ एक में मालवा की सल्तनत, यहां पर दोस्तों मालवा जो है, यहां पर मालवा सल्तनत कहिए चाहे मालवा ने अपने आप को स्वतंत्र घोषित कर दिया, तो जो दिलावर खां था उसी का नाम आपको ध्यान देना, यहां पर Husain Khan Gori के नाम से ही दोस्तों वो यहां पर गद्दी पर बैठता है। देखिए मैंने यहां पर क्यों लिखा पता चला, मैं यहां पर लिख दिया दिलावर खां और आप परेशान हो गए, ठीक है। दिलावर खां, दिलावर खां तो इसका पुराना नाम था, ठीक है। ये क्या था दोस्तों, ये इसका वास्तविक नाम था, ठीक है। बाद में जब वो गद्दी पर बैठा ना तो उसका ये नाम मिलता ही नहीं है। अब वहां पर हम नया नाम पढ़ते हैं, क्या नया नाम पढ़ते हैं, Husain Khan Gori. तो लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि क्या ये उत्तराधिकारी था या ये कोई और हो गया या पुत्र हो गया, नहीं कोई नहीं था, ये Dilawar Khan Gori ही है, बस एक नए नाम के साथ दोस्तों ये क्या हो गया, मालवा की गद्दी पर बैठा है। इसको आप याद रखेंगे। अच्छा सर एक बात और, आपने बताया जो राजधानी थी, राजधानी कहां थी भैया? Rajdhani Mandu थी, Rajdhani Mandu थी। अब जाहिर सी बात है जब स्वतंत्रता की घोषणा करेगा तो राजधानी बदलना पड़ेगा, तो इसने अपनी नई राजधानी बनाई धार को। जी हां दोस्तों धार याद रखेगा, यहां पर नई राजधानी बनी धार, ठीक है। तो इसको याद रखेगा, सबसे पहला काम इसने यही किया, तो इसको भी आपको ध्यान देना है आफ्टर टेन इयर्स, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। लिख रहा दिलावर खां का, अब देखिए चाहे दिलावर खां लिखिए, चाहे यहां पर क्या लिख दीजिए दोस्तों, चाहे आप यहां पर हुसैन खां कहिए, एक ही बात है, ठीक है। ये एक ही व्यक्ति है, दो अलग अलग व्यक्ति नहीं है, ये एक ही व्यक्ति है, ध्यान दीजिएगा। लिख रहा दोस्तों इसका उत्तराधिकारी कौन हुआ, जब एक गद्दी पर से हटा तब दोस्तों उत्तराधिकारी कौन हुआ। अच्छा ये ये गद्दी पर कब से कब तक रहा, ये भी इंपॉर्टेंट बात है, तो इसको एक अलग पेन से लिख लीजिए।
ये दोस्तों गद्दी पर रहा। इसका शासनकाल क्या था दोस्तों, इसका शासनकाल कितना था, तो चौदह सौ एक में तो दोस्तों स्थापित करता सत्ता, और चौदह सौ छह के दौरान दोस्तों इसकी मृत्यु हो जाती। तो पांच में ही आप इसको छह मत करिए, इसको पांच ही कर लीजिए, ठीक है, चौदह सौ एक से लेकर पांच तक, ठीक है, क्योंकि छह में गद्दी बदल जाएगी। तो अल्प समय में दोस्तों इसकी क्या हो जाती, मृत्यु हो जाती है। जरा इस बात को भी ध्यान रखेंगे। इसीलिए दिलावर खां का उत्तराधिकारी जल्दी चुना गया, किसे, अब इसका उत्तराधिकारी होता दोस्तों Hoshang Shah. अब इसका उत्तराधिकारी कौन होता है भैया, याद रखेगा Hoshang Shah अगला उत्तराधिकारी बनता है। और Hoshang Shah का भी वास्तविक नाम क्या था, इसका वास्तविक नाम क्या था, तो इसका वास्तविक नाम है दोस्तों Alap Khan. क्या नाम है दोस्तों, याद रखेगा, इसका वास्तविक नाम है अ ल प, Alap Khan. जी हां दोस्तों, Alap Khan इसका वास्तविक नाम है। और अब जाकर के ये Alap Khan गद्दी पर बैठ जाता है, किस नाम से, तो Hoshang Shah के नाम से दोस्तों गद्दी पर बैठ जाता है। इसने एक काम ये किया कि जो Rajdhani Dhar शिफ्ट हुई थी ना, उस राजधानी को वापस क्या कर दिया, मांडू ला दिया, ठीक है। तो याद रखिएगा इसके काल में क्या होता है दोस्तों, राजधानी राजधानी पुनः पुनः मांडू हो गई, ठीक है, ठीक है, तो इसको भी याद रखेंगे। एक तो ये, दूसरा दोस्तों ये पूछता है ये किसका शिष्य था, या कभी कभी इसके गुरु के बारे में पूछता है। किसके बारे में सवाल आता है कि Hoshang Shah के गुरु कौन थे, तो क्या बताएंगे, याद रखेगा शेख Burhanuddin, Burhanuddin का नाम सुना होगा दोस्तों आपने, कहां पर लिखे हमको ये नहीं समझ में आ रहा है, ठीक है, ऐसे कर देते हैं, यहीं पर लिख देना, ठीक है। याद रखेगा इसके गुरु कौन थे दोस्तों, Alap Khan के गुरु कौन थे, ठीक है, तो याद रखेगा शेख शेख Burhanuddin Burhanuddin, ठीक है, याद रखेगा इनका नाम भी सुना होगा शेख बुरहानुद्दीन, ठीक है। शेख बुरहानुद्दीन का दोस्तों ये शिष्य था, या शिष्य के बारे में पूछ लेता है या गुरु के बारे में पूछ लेता है, ऐसे उल्टा करके पूछ लेता सवाल, ठीक है, तो इसको भी याद रखेगा। अगला सवाल दे रहा Alap Khan. अब देखिए चाहे आपके सामने Alap Khan लिखे, चाहे आपके सामने क्या लिख दे दोस्तों, Hoshang Shah लिख दे, ठीक है, आपको कंफ्यूज नहीं होना है, क्यों, क्योंकि दोनों एक ही व्यक्ति हैं, ठीक है। तो लिख रहा है Hoshang Shah ने किस नगर को बसाया था, तो इसी के नाम पर दोस्तों एक नगर है, सुना होगा आपने, Hoshagabad, सुना है कि नहीं, Hoshagabad. जी हां दोस्तों, Hoshagabad शहर को किसने बनाया था, वो इसी Alap Khan ने या इसी Hoshang Shah ने दोस्तों बसाया था। कहां पर है दोस्तों, तो याद रखेगा नर्मदा के तट पर। जी हां दोस्तों, नर्मदा नदी के तट पर दोस्तों ये Hoshang Shah है, ये आप याद रखेंगे। एक सवाल और याद रखेगा, Alap Khan के द्वारा किया गया सबसे बड़ा कार्य वो क्या था। देखिए आपने पढ़ा कि Husain Khan Gori जब गद्दी पर आता है तो भाई ये तो पहले जो है तुगलक वंश के अधीन था, क्योंकि आप पढ़ रहे हैं कि फिरोज शाह तुगलक के समय में दोस्तों इसने मालवा की स्वतंत्रता घोषित कर दिया। अब तुगलक वंश के खिलाफ जाओगे तो राजधानी तो बदलना पड़ेगा, क्यों? क्योंकि राजधानी पे ज्यादा सैनिक सेना या आप कह सकते हैं कि तुगलक वंश का प्रभाव देखने को मिलता है। इसीलिए दोस्तों इसने क्या किया, राजधानी तुरंत मांडू से उठा के कहां कर दिया, धार कर दिया। लेकिन जब इसका उत्तराधिकारी आता है तो उसने क्या कर दिया, धार से वापस राजधानी को मांडू लाया और यहां पर मांडू के किले का निर्माण कराया। जी हां दोस्तों, मांडू किले का। तो ये इसका एक महत्वपूर्ण कार्य है दोस्तों, इसको आप याद रखेंगे। मांडू के परीक्षा में आता है कि मांडू मांडू का Mandu Ka Kila दोस्तों किसने बनवाया था? तो क्या बताएंगे दोस्तों, Mandu Ka Kila ये बनवाया था किसने? Alap Khan ने। चाहे आप Alap Khan कहिए, चाहे इसको Hoshang Shah करिए। और यहीं पर दोस्तों एक दिल्ली गेट, Dilli Darwaja इसको कहते हैं। देखिए परीक्षा में आए Dilli Darwaja ना, आप बुलंद दरवाजा सुने होंगे, आप अलग अलग अलाई दरवाजा सुने होंगे, लेकिन आपने Dilli Darwaja नहीं सुना होगा। अगर परीक्षा में बाय the way पूछ दिया Dilli Darwaja के बारे में, तो मैं कह रहा हूं बहुत सारे बच्चे जवाब नहीं दे पाएंगे, लेकिन आप स्टडी इक्यानवे के स्टूडेंट हैं तो आपको जवाब पता होना चाहिए। याद रखेंगे इसी मांडू फोर्ट में दोस्तों क्या है, Dilli Darwaja बना हुआ है, लिखने का जगह नहीं, ठीक है। चलिए अगले पे लिख दूंगा। अभी लिख रहा Alap Khan या Hoshang Shah, ठीक है। अभी अभी मैंने बताया दोस्तों Alap Khan ने मांडू मांडू के किले का निर्माण कराया। जी हां दोस्तों, मांडू के किले का किले का निर्माण दोस्तों इसने कराया था। और यहीं पर क्या दोस्तों मैंने आपको बताया कि यहीं पर Dilli Darwaja है। क्या दोस्तों, Dilli Darwaja है, तो इसको भी याद रखेगा। लिख रहा Alap Khan या Hoshang Shah का विवाह दोस्तों किसके साथ हुआ? देखिए अब अब बात को समझिएगा, दिल्ली सल्तनत से अलग होना आम बात नहीं थी, ठीक है। कोई भी दिल्ली सल्तनत से अलग होगा और मजबूती के साथ नहीं रहेगा तो उसको बहुत जल्द हमला करके दिल्ली में मिला लिया जाएगा, सिंपल सी बात है ना। तो अब यहां पे क्या होता है कि इसने अपनी स्थिति को मजबूत करने के लिए आसपास के जो बड़े बड़े राजवंश थे या कहते हैं छोटे छोटे ही राजवंश थे, उनके साथ इसने वैवाहिक संबंध स्थापित किया। इसने और इसके पिताजी ने भी ऐसा काम किया था, ठीक है। तो वही लिख रहा दोस्तों यहां पर कि Alap Khan या Hoshang Shah का विवाह दोस्तों किसके साथ हुआ था? तो पिछली क्लास में दोस्तों हम लोगों ने पढ़ा था खान देश के बारे में। मैंने बताया था कि खान देश उसे क्यों कहा जाता है, क्योंकि वहां पर खानों का राज था, मुस्लिम में जो खान बिरादरी होते हैं उनका राजवंश चलता था। तो खान देश की स्थापना किसने किया था? Malik Raja Faruki ने, पढ़ाया था ना ये, उसी की पुत्री से दोस्तों Hoshang Shah का विवाह हो जाता है, ठीक है। तो याद रखिए यहां पर क्या हो जाएगा, खान देश के राजा, राजा क्या नाम था दोस्तों, मलिक फारूक। जी हां दोस्तों, मलिक मलिक फारूकी, फारूक नहीं, मलिक फारूकी की पुत्री से की पुत्री से दोस्तों इसका क्या हो जाता है, विवाह हो जाता है। और ऐसा किस लिए होता है दोस्तों, सिर्फ एक कारण से, ताकि इनकी स्थिति मजबूत हो जाए। भाई खानदेश ने भी अपनी स्वतंत्रता किया था, जाहिर किया था, और ये भी दोस्तों स्वतंत्र होना चाहते थे, इसलिए दोस्तों कह सकते हैं कि मालवा की बाह्य सुरक्षा के लिए ढेर सारे लोगों के साथ दोस्तों वैवाहिक संबंध स्थापित किया गया। लिख रहा गुजरात के किस शासक ने मालवा पर अधिकार कर, जी हां दोस्तों गुजरात के, आपको बताया गया दोस्तों गुजरात के बारे में भी, ठीक है। तो गुजरात के किस शासक ने मालवा पर अधिकार कर Hoshang Shah को दोस्तों यहां पर देखिए क्या लिखा है, बंदी बना लिया। जी हां दोस्तों Hoshang Shah को बंदी बना लिया। और वो गुजरात का कौन सा राजा था, तो याद रखेगा उसका नाम था मुजफ्फर शाह। क्या नाम था दोस्तों, मुजफ्फर शाह ने दोस्तों क्या कर दिया, Hoshang Shah को बंदी बना दिया। लेकिन किसी तरह से ये Hoshang Shah छूट जाता है, यानी इसके चुंगल से आजाद हो जाता है, ठीक है, आजाद हो गया, जान दीजिए बंदी बनता है, बाद में आजाद, बाद में बाद में आजाद हो जाता है। तो इस पॉइंट को भी आप याद रखेंगे। अगला लिख रहा है दोस्तों, Hoshang Shah ने कैद से आजाद होने के बाद राजधानी बनाई। अभी देखा आपने पीछे पढ़ा कि Hoshang Shah ने अपनी राजधानी कहां बनाई थी, शुरुआत में, ठीक है, आप कह सकते हैं शुरुआत में शुरुआत में शुरुआत में अच्छा शुरुआत में नहीं, शुरुआत में राजधानी कहां थी दोस्तों? मांडू थी। बाद में दोस्तों इसने सॉरी शुरुआत में राजधानी कहां थी दोस्तों? धार थी, ठीक है, यही पढ़ा था ना, धार राजधानी थी ना दिलावर खां के समय में, कहां धार थी, ठीक है, धार थी। और इसके भी पहले अगर देखेंगे तब मांडू थी, ठीक है। तो मांडू से दोस्तों जो धार आई थी और अब धार से दोस्तों पुनः कहां आ जाती दोस्तों? पुनः मांडू आ जाएगी। तो इसको आप याद रखेंगे, यानी इसके समय में दोस्तों क्या कर सकते हैं, तो याद रखेगा राजधानी को धार से धार से मांडू, मांडू याद रखेगा, धार से मांडू ला दिया, यानी अब राजधानी धार नहीं रही, अब राजधानी मांडू हो गई। क्यों? क्योंकि जब इसके क्या हो गया दोस्तों, जब ये प्रॉब्लम हुई थी तब की बात है, ठीक है। एक सेकंड रुक जाइए, ठीक है, तो इसको ध्यान दीजिएगा, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट देखते हैं। अगला लिख रहा है दोस्तों Hoshang Shah का उत्तराधिकारी कौन था? जी हां दोस्तों, Hoshang Shah. अब देखिए Hoshang Shah, Hoshang Shah का उत्तराधिकारी। अच्छा एक चीज दोस्तों, अभी आपने अगर मैं शुरुआत की बात कर दूं, एक सेकंड, कहानी कहां से शुरू हुई थी, ठीक है, चलिए एक बार आपको मैं रिवाइज करा देता हूं, सुनिएगा ध्यान से मेरी बात को। शुरुआत हमने कहां से किया था दोस्तों, अगर नंबर एक पर पढ़े हम लोग तो हम लोगों ने पढ़ा था दिलावर खां के बारे में, ठीक है, दिलावर खां के बारे में हमने पढ़ा दोस्तों। ये जो दिलावर खां था, ठीक है, ये आता है। नंबर दो पर दोस्तों हमने किसके बारे में पढ़ा, हमने पढ़ा Hoshang Shah के बारे में, Hoshang Shah के बारे में, ठीक है। Hoshang Shah को दोस्तों Alap Khan भी कहते थे, क्या कहते थे? Alap Khan भी कहते थे, ठीक है। और इस इसने क्या किया दोस्तों, इसने महमूद महमूद गोरी के नाम से दोस्तों गद्दी पर बैठ जाता। अब देखिए शॉर्टकट में दोस्तों ये गौरी का वंशज रहता और दिलावर खां, ठीक है। अच्छा अब Hoshang Shah के बाद दोस्तों नंबर तीन पर दोस्तों अगला उत्तराधिकारी कौन होता है, तो अब अगला उत्तराधिकारी होता है मुहम्मद शाह गोरी। कौन होता है दोस्तों? मुहम्मद मुहम्मद शाह शाह गोरी। याद रखेंगे दोस्तों, ये अगला उत्तराधिकारी होता है Hoshang Shah, यानी जिसे Alap Khan के नाम से जानते हैं। उसके बाद दोस्तों गद्दी पर कौन बैठता है, तो मोहम्मद शाह गोरी बैठता है। और इसका भी एक नाम रहता है, इसका नाम रहता है गजनी खान। क्या रहता है दोस्तों, इसका वास्तविक नाम क्या है, इसका वास्तविक नाम क्या है दोस्तों, तो याद रखिएगा इसका वास्तविक नाम है गजनी खान। क्या नाम है दोस्तों? गजनी खान नाम है, याद रखेंगे, ठीक है। बाद में जब एक गद्दी पर बैठता है ना तो मुहम्मद मुहम्मद शाह गौरी के नाम से दोस्तों गद्दी पर बैठता है, ठीक है। तो बहुत कंफ्यूजन होता है, मैं तो कह रहा हूं कि बहुत सारे बच्चे ऐसे भी होंगे जिन्हें पता भी नहीं होगा कि इस तरह के नाम के कोई राजा भी हुए हैं। इसीलिए कहता हूं आप हमारे फाउंडेशन बैच में आइए, क्योंकि वहां पर हर छोटी बड़ी चीजों पर हम चर्चा करेंगे, ताकि परीक्षा में कहीं से कुछ भी सवाल आए ना तो आप घबराना मत। और ये वाली सीरीज मैं क्यों पढ़ा रहा हूं, ताकि आप देखो, आप समझो कि अगर आपके क्लास में इस चैप्टर की चीजें पढ़ाई गई हैं तो इन चीजों को बताया गया है कि नहीं बताया गया है। भाई देखो, जब हम चैप्टर डिटेल से पढ़ेंगे तब हम और अच्छे से इसको क्लियर करेंगे। अब यहां सवालों की बात हो रही तो सवालों में मैं कितना ज्यादा क्लियर करूं आप बता दो, संभव नहीं है, ठीक है। और एक तो जगह भी अपने पास नहीं है। लिख रहा मालवा में खिलजी वंश की स्थापना किसने किया, अब आप घबरा जाएंगे कि सर खिलजी वंश का नाम तो सुना है, हमने तो पढ़ा था कि खिलजी वंश की स्थापना ये दिल्ली सल्तनत पर हुई थी, ठीक है, दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत हुई थी, ठीक है। और हमने पढ़ा था दोस्तों कि जलालुद्दीन खिलजी ने इसकी स्थापना किया था, ठीक है, जलालुद्दीन खिलजी ने। एक बात बताओ, अगर परीक्षा में यही सवाल आ जाए कि मालवा में खिलजी वंश की स्थापना किसने की और ऑप्शन में जलालुद्दीन खिलजी का नाम दे दे, मैं कह रहा हूं निन्यानवे प्रतिशत बच्चे क्या करेंगे, जलालुद्दीन खिलजी को टिक कर देंगे और किसी के भी दिमाग में बात नहीं आएगा कि भाई ये स्पेशली पूछ रहा है कि मालवा में खिलजी वंश की स्थापना किसने की है, और यहां पर कोई अलग व्यक्ति हो सकता है। यहां पर एक नया नाम आएगा दोस्तों, याद रखेगा, इसका नाम था महमूद खिलजी। क्या नाम है दोस्तों? ये मालवा की बात कर रहा है, दिल्ली सल्तनत की बात नहीं कर रहा है। महमूद खिलजी को याद रखेगा। और महमूद खिलजी का जो टाइम पीरियड दोस्तों ये चौदह सौ छत्तीस ईस्वी में दोस्तों इस वंश की स्थापना होता है और चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी तक दोस्तों ये महमूद खिलजी दोस्तों गद्दी पर बैठा रहा, ये आप याद रखेंगे, छत्तीस से उनहत्तर तक याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। लिख रहा दोस्तों, महमूद खिलजी ने चित्तौड़ के किस शासक के साथ युद्ध किया। अब आपको कहानी बताऊंगा ना, आप आप हंसने लगोगे कि सर सच में ना आपके साथ इतिहास पढ़ने का एक गजब ही मजा है। आप इतिहास को कहां से उठाते हैं, कहां जोड़ते हैं, सर मजा आ जाता है। सुनो मैं बताता हूं आपको दोस्तों, दिल्ली सल्तनत की बात हटा दीजिए, दिल्ली सल्तनत से मालवा अलग हो चुका है। Dilawar Khan Gori, Dilawar Khan जो है दोस्तों वो क्या कर चुका है, चौदह सौ एक में मालवा की स्वतंत्रता घोषित कर चुका है। यहां तक काम हो गया। उसके बाद दोस्तों Hoshang Shah राजा आता बनता है, उसने Mandu Ka Kila उला बनाकर सब मेंटेन कर दिया। आगे बात आती दोस्तों कि मालवा में खिलजी वंश की स्थापना किसने किया। यहां पर एक नए कैरेक्टर की एंट्री होती जिसका नाम है महमूद खिलजी। इस महमूद खिलजी की लड़ाई होती मालवा से थोड़ी दूर पर दोस्तों चित्तौड़ है, मेवाड़ है, मेवाड़ मेवाड़ के अंतर्गत दोस्तों चित्तौड़ आता है और उसमें मेवाड़ के राजा थे राणा कुंभा। सर सुना है सुना है राणा कुंभा के बारे में बड़ा सुना है, आएगा अगली क्लास जब हम पढ़ेंगे ना तो वहां दोस्तों मेवाड़ और मारवाड़ के से से संबंधित बहुत सारे सवालों को देखेंगे, क्योंकि उसने भी अपनी स्वतंत्रता की घोषणा किया था, वहां के राजाओं ने भी, तो उनके बारे में भी दोस्तों हम लोग पढ़ा जाएगा। तो राणा कुंभा और यहां महमूद खिलजी के बीच में एक भयानक युद्ध होता है और यह युद्ध कहा जाता अनिर्णायक था, अनिर्णायक युद्ध था। क्यों अनिर्णायक इसे कहा गया दोस्तों, यह भी एक इंपॉर्टेंट सवाल है। तो अनिर्णायक दोस्तों इसे इसलिए कहा गया क्योंकि दोनों ने इस युद्ध से लौटने के बाद ही जो महमूद खिलजी था यह भी दोस्तों चला गया और इसने एक विजय स्तंभ बनवाया और राणा कुंभा भी चले गए तो विजय स्तंभ बनाया। आपने सुना होगा राणा कुंभा ने कीर्ति स्तंभ या विजय स्तंभ बनाया, वो इसी से लड़ाई करने के बाद बनाया था। और ये ये अपने जब अपने राजधानी पे गया ना, मालवा आया तो मालवा मांडू गया, तो मांडू में इसने सात मंजिला एक विजय स्तंभ बना दिया, ये भी याद रखेंगे। तो ये युद्ध दोस्तों अनिर्णायक युद्ध रहा, इसको भी आप याद रखेंगे, ठीक है। तो चलिए पहला इंपॉर्टेंट चीज है कि किसके मध्य युद्ध हुआ, तो याद रखेगा। आ, मैं थोड़ा सा और इधर से लिखता हूं, ठीक है, ताकि पूरी स्टोरी जो आपको बताया हूं यहां पे मैं लिख दूं, ठीक है। तो आप ध्यान देंगे दोस्तों, यह युद्ध दो लोगों के मध्य में हुआ। एक तरफ थे राणा सांगा, सॉरी राणा कुंभा, राणा सांगा कहां जाएंगे, ठीक है, राणा कुंभा। राणा कुंभा जब वापस गए अपने यहां पर तो दोस्तों वहां पर उन्होंने कीर्ति स्तंभ स्थापित किया। क्या बनाया दोस्तों वहां पर? कीर्ति स्तंभ, ठीक है, ठीक है, वहां पर उन्होंने कीर्ति स्तंभ कीर्ति स्तंभ स्थापित किया। इसी कीर्ति स्तंभ को दोस्तों विजय स्तंभ भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसे? इसे विजय स्तंभ भी कहा जाता है, यह भी आप याद रखेंगे राणा सांगा ने। और इसी से लौटने के बाद महमूद खिलजी ने महमूद खिलजी ने क्या कराया दोस्तों? सात मंजिला, जी हां दोस्तों, सात मंजिला सात मंजिला स्तंभ बनवाया। कहां बनवाया दोस्तों? तो याद रखेगा मांडू में। मांडू में सात मंजिला स्तंभ दोस्तों इसने बनवाया है, याद रखेंगे, ठीक है। यह युद्ध अनिर्णायक रहा, तभी तो दोनों अपनी अपनी जीत की खुशियां मना रहे हैं, है कि नहीं? तो इसको भी आप याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल कह रहा है कि महमूद खिलजी ने राणा कुंभा के खिलाफ युद्ध के बाद किसका निर्माण कराया? तो बताया तो आपको कि सात मंजिला विजय स्तंभ। जी हां दोस्तों, सात मंजिला सात मंजिला विजय स्तंभ, ठीक है, विजय स्तंभ बनाया। वहीं दोस्तों अच्छा इसने बनाया। और राणा कुंभा ने दोस्तों क्या बनाया था? तो राणा कुंभा ने कीर्ति स्तंभ बनाया। क्या बनाया दोस्तों? कीर्ति या फिर विजय स्तंभ आप इसको भी कह सकते हैं, ठीक है। तो इन्होंने भी बनाया और इन्होंने बनाया, दोनों लोगों ने अपने अपने जगह बनाया। लिख रहा महमूद खिलजी के बाद, चलिए सर खिलजी वाली कहानी तो हो गई। महमूद खिलजी के बाद दोस्तों गद्दी पर कौन बैठता है, जरा उसके बारे में समझ लेते हैं। तब अब यहां पे नाम आएगा दोस्तों Gayasuddin Khilzi, ठीक है। सर ये सब तो नाम रिपीट हो रहा है, हम तो सर कंफ्यूज हो जाएंगे, ठीक है। देखिए कंफ्यूज मत होइएगा, अब है तो पढ़ा रहे हैं, मैं अपनी तरफ से थोड़े जोड़ रहा हूं, ठीक है। तो Gayasuddin Khilzi गादी गद्दी पर बैठता है और इसका भी नाम वास्तविक नाम अलग रहता है। इसका वास्तविक नाम है दोस्तों Gayas Shah. क्या नाम है दोस्तों इसका वास्तविक नाम क्या है? गयास Gayas Shah इसका नाम रहता है। जब ये गद्दी पर बैठता है तब ये Gayasuddin Khilzi के नाम से गद्दी पर बैठता है। और आपने पीछे पढ़ा चौदह सौ छत्तीस से लेकर उनहत्तर तक, महमूद खिलजी की बात करें तो आपने पढ़ा चौदह सौ छत्तीस से लेकर के उनहत्तर तक दोस्तों ये राजपाट करते थे। यानी अब इसके बाद कौन राजा बनेगा? चौदह सौ उनहत्तर से गयासुद्दीन आ जाता है और पंद्रह सौ एक ईस्वी तक, जी हां दोस्तों पंद्रह सौ एक ईस्वी तक दोस्तों ये गद्दी पर बैठा रहता है। कौन? Gayasuddin Khilzi. कौन? Gayasuddin Khilzi. आगे बात समझ में? चलिए और आगे आते हैं। अगला लिख रहा है Gayasuddin Khilzi ने मांडू में किसका निर्माण करा? सर हाँ हमने एक बार सर रिपीट करा दीजिए दोस्तों। पहली बार आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट चीज है कि मांडू के किले का निर्माण किसने कराया था, यह सबसे इंपॉर्टेंट सवाल। तो हमने बताया था Alap Khan ने। किसने कराया था? Alap Khan या Hoshang Shah ने दोस्तों मांडू के किले का निर्माण कराया था, वो याद रखिएगा। दूसरा इंपॉर्टेंट सवाल दोस्तों, मांडू में दोस्तों सात मंजिला विजय स्तंभ किसने बनाया था? तो महमूद खिलजी ने बनाया था। राणा कुंभा से युद्ध करने के बाद जब लौटा था तब इसने बनाया था। और यहां पर मांडू में किसका निर्माण Gayasuddin Khilzi ने कराया, अगर यह सवाल आया तो क्या बताएंगे दोस्तों? एक यहां पे महल बना था दोस्तों जिसका नाम है Jahaj Mahal. क्या नाम है दोस्तों? Jahaj Mahal. कितने लोगों को तो यही नहीं पता होगा कि Jahaj Mahal कहां स्थित है। सवाल आया परीक्षा में कई बार कि Jahaj Mahal कहां स्थित है, तो क्या बताएंगे? यह मांडू में स्थित है। और Gayasuddin Khilzi जो कि मालवा का एक स्वतंत्र शासक था, उसने दोस्तों इसका निर्माण कराया था, याद रखेंगे, ठीक है। देखिए जितनी अच्छी आपको क्लास लग रही ना, इतने अच्छे दोस्तों हमारे मैटर भी आते हैं। जी हां दोस्तों, जो हमारी किताबें हैं इसमें जो मैटर हमने रखा है ना, वो मैटर भी दोस्तों अपने आप में बहुत ही एंटिक मैटर है। आप मौका दीजिए, एक बार जुड़िए तो सही।
विश्वास कीजिए आपका दिल नहीं टूटेगा, इतनी बारीकी के साथ दोस्तों इन किताबों को लिखा गया और ऐसी ऐसी चीजें रखी गई हैं कि आप खुश हो जाएंगे। अलग अलग परीक्षाओं के लिए और अलग अलग विषय की किताब आ रहे हैं। ये तो सैंपल के तौर पे दिखा रहा हूं, आप चाहें तो ले सकते हैं हमारे वेबसाइट से, एप्लीकेशन से। ये हमारा हेल्पलाइन नंबर है, जानकारी आप यहां से ले सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए। अगला लिख रहा है Gayas Shah. रुकिए सर, Gayas Shah ये तो उसका पुराना नाम है, हमने पढ़ा दोस्तों गयासुद्दीन बलबन नहीं, ठीक है, Gayasuddin Khilzi हमने पढ़ा। क्या पढ़ा हमने? पढ़ा Gayasuddin Khilzi. और हमने ये भी पढ़ा कि चौदह सौ उनहत्तर से लेके पंद्रह सौ एक ईस्वी के मध्य दोस्तों ये राजपाट करता था। अच्छा, Gayasuddin Khilzi के बाद दोस्तों लिख रहा है, इसके बाद अगला राजा कौन होता है आपको ये बताना है। तो यहां पर अगला राजा होता दोस्तों Nasir Shah. कौन होता है दोस्तों? Nasir Shah. याद रखिएगा, बाद में इसका नाम नासिरुद्दीन हो जाता है। Nasir Shah दोस्तों राजा बनता है और कम समय के लिए पंद्रह सौ एक से लेकर के पंद्रह सौ दस ईस्वी तक दोस्तों ये Nasir Shah गद्दी पर रहता है। लिख रहा है Baj Bahadur और Rupmati, ठीक है। अभी Baj Bahadur की एंट्री नहीं हो रही है, ना ही अभी Rupmati की एंट्री हो रही, थोड़ी देर बाद होगी। लिख रहा Baj Bahadur और Rupmati का जो महल था वो महल दोस्तों पहले बना था, बाद में Baj Bahadur आए थे, ठीक है। तो उसका निर्माण दोस्तों किसने कराया था? तो यही Nasir Shah है दोस्तों, जिसका नाम बाद में हो जाता है Nasiruddin Shah. क्या है दोस्तों? नासिरुद्दीन Nasiruddin Shah ने दोस्तों याद रखेंगे, Nasiruddin Shah ने इस महल का निर्माण कराया जो Baj Bahadur और Rupmati से संबंधित था, ठीक है। आगे लिख रहा है Nasiruddin Shah के बाद अगला राजा कौन बना। थोड़ा सा वेट करेगा दोस्तों, एक अधूरी प्रेम कहानी, इसको सुन करके आप कहेंगे कि वाकई सच में कोई प्रेम कहानी थी, अभी चर्चा करेंगे, ठीक है। लिख रहा Nasiruddin Shah के बाद अगला राजा कौन बना। अब यहां पर अगला राजा आता दोस्तों महमूद खिलजी। कौन आएगा दोस्तों? महमूद खिलजी द्वितीय, जो पहले आप पढ़े थे वो प्रथम था, ठीक है। अब यहां पे आ गया दोस्तों महमूद खिलजी। सर यही वो था ना जिसके साथ राणा कुंभा की लड़ाई हुई थी, हाँ उसी की बात करें तो महमूद खिलजी द्वितीय आ गया। और ये गद्दी पर कब से कब था? तो पंद्रह सौ दस से लेकर के पंद्रह सौ इकतीस ईस्वी तक दोस्तों ये गद्दी पे था महमूद खिलजी द्वितीय। कौन था? महमूद खिलजी द्वितीय, ये राजपाट किया। चलिए और आगे आते हैं, अगला सवाल देखते हैं। अगला लिखा है महमूद खिलजी द्वितीय ने किसे अपना वजीर बनाया। सर ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्या कि यहां पर इतना हाईलाइट करके आपने रख दिया वजीर। जी हां दोस्तों, वजीर होता कौन है दोस्तों? वजीर था प्रधानमंत्री, ठीक है। और यहां पर एक बहुत विशेष व्यक्ति की बात है दोस्तों जिसको यहां पर इसने प्रधानमंत्री चुना है। किसे चुना है सर? तो आपने सुना होगा चंदेरी के राजा रायचंद्र के बारे में। जी हां दोस्तों, चंदेरी के चंदेरी के राजा राजा रायचंद्र। जी हां दोस्तों रायचंद्र, जी हां दोस्तों चंदेरी के राजा थे रायचंद्र, चंदेरी वंश का नाम सुना होगा, ठीक है। ये रायचंद्र जी थे। अभी आपको नहीं समझ में आया सर, हमको तो नहीं लगता इतने इंपॉर्टेंट है भाई। इन्हीं को याद रखेगा उपाधि दिया Medini Rai की उपाधि। कौन सी उपाधि दिया दोस्तों? Medini Rai की उपाधि दिया था। दोस्तों एक चीज आप भूल गए क्या, महमूद खिलजी द्वितीय का टाइम पीरियड मैंने क्या बताया, पंद्रह सौ दस से लेकर के पंद्रह सौ इकतीस। कुछ आपको याद नहीं आ रहा, आपका दिल कुछ नहीं कह रहा है कि यहां पर कुछ खास हुआ था, कुछ खास हुआ था, आपको याद वाद नहीं आ रहा है? अरे बाबर आ चुका था भैया, बाबर। बाबर की एंट्री हो चुकी है, फरगाना का शासक बाबर आ चुका है। पंद्रह सौ छब्बीस वाली निर्णायक लड़ाई भी हो चुकी है। पंद्रह सौ छब्बीस में बाबर ने लोदी वंश के आखिरी शासक इब्राहिम लोदी को दोस्तों पराजित किया था, जिसे हम पानीपत की पहले युद्ध के नाम से जानते हैं। पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में दोस्तों यह लड़ाई हुआ था। उसके बाद दोस्तों राणा सांगा के साथ दोस्तों दूसरी लड़ाई हुई थी, जिसमें जिहाद का नारा दिया था, जिसे हम घाघरा के युद्ध के नाम से जानते हैं। और तीसरी लड़ाई बाबर ने राजा Medini Rai के साथ किया था। यह कौन है दोस्तों? ये Medini Rai दोस्तों यहीं से आते हैं, याद रखेगा। राजा रायचंद्र को ही दोस्तों क्या कहा जाता है? Medini Rai की उपाधि दिया था। और ये Medini Rai की उपाधि दिया किसने था? महमूद खिलजी द्वितीय ने। सर मजा आ गया, इतिहास कहां से उठा कहां गया, क्या कहना, क्या कहना सर, जबरदस्त, बहुत शानदार सा। चलिए आगे देखते हैं। लिख रहा महमूद खिलजी के मृत्यु के बाद, महमूद खिलजी का तात्पर्य क्या दोस्तों? महमूद खिलजी द्वितीय से, ठीक है, तो इसको समझिएगा। लिख रहा महमूद खिलजी द्वितीय के मृत्यु के बाद मालवा किसके अधीन रहा दोस्तों? अब कौन आ जाता दोस्तों? तो अब आएगा, यहां पे एंट्री होगा, याद रखेगा, ठीक है। अच्छा, मृत्यु के बाद दोस्तों कुछ समय के लिए याद रखेंगे, कुछ समय के लिए यहां पर गुजरात का शासक बहादुर शाह, ठीक है, ये अलग व्यक्ति है। यह जब मैंने गुजरात पढ़ाया था तब आपको बताया था बहादुर शाह के बारे में, ठीक है। तो बहादुर शाह ने दोस्तों कुछ समय के लिए मालवा पर अधिकार कर लिया। महमूद खिलजी द्वितीय के मृत्यु के बाद दोस्तों ये होता है, और इसका टाइम पीरियड क्या दोस्तों, तो पंद्रह सौ इकतीस में इसकी कहानी खत्म होगी, ठीक है, यानी पंद्रह सौ इकतीस से लेकर के लगभग छत्तीस सैंतीस तक, ठीक है, याद रखेंगे ये मालवा किसके अधीन रहा, तो याद रखेगा ये मालवा जो है बहादुर शाह के अधीन रहा, जो कि गुजरात का शासक था। अगला सवाल देखिए, लिख रहा महमूद खिलजी द्वितीय, फिर से यहां पे लगा लीजिए द्वितीय, नहीं तो कंफ्यूजन हो जाएगा, इसलिए मैं लिख दे रहा हूं, ठीक है। लिख रहा महमूद खिलजी द्वितीय के बाद राजा कौन बना? देखिए वो छह सात साल ना कब्जा किसका चल रहा था, गुजरात के राजा का कब्जा चल रहा था, यहां कोई स्वतंत्र रूप से राजा नहीं हुआ। हाँ, इसके बाद दोस्तों अगर राजा की बात करें तो एक अलग व्यक्ति आता Kadir Shah. क्या नाम दोस्तों? Kadir Shah. जी हां दोस्तों, याद रखेगा Kadir Shah, याद रखेगा अगला उत्तराधिकारी बनता है, इसको भी याद रखेगा। इसका वास्तविक नाम अलग है दोस्तों, इसका वास्तविक नाम है मन्नू खान। क्या है दोस्तों इसका वास्तविक नाम क्या है? याद रखेगा मन्नू, मन्नू खान। जी हां दोस्तों, मन्नू खान, और बाद में दोस्तों कादिर खान के नाम से दोस्तों ये राजा बनता है, ठीक है। और ये कादिर खान आ, Kadir Shah बनता है। Kadir Shah जो था ये स्वतंत्र नहीं था, क्योंकि आपने पढ़ा ना इसके पहले गुजरात आ चुका था, बहादुर शाह हमला कर चुका था और पूरे मालवा को अपने कंट्रोल में ले लिया था। तो अब बहादुर शाह की मृत्यु के बाद यहां पर Imad-Ul-Mulk आ जाता है, और Imad-Ul-Mulk ने मन्नू खान को क्या करता है दोस्तों, Kadir Shah की उपाधि देकर के गद्दी पर बिठा देता है। जी हां, सुनिएगा ध्यान से, Imad-Ul-Mulk क्या करता है, क्या करता है, मन्नू खां को Kadir Shah की उपाधि देकर के मालवा की गद्दी पर बिठा देता है। इस प्रकार पंद्रह सौ सैंतीस से लेकर पंद्रह सौ बयालीस तक, कब तक याद रखेगा, पंद्रह सौ सैंतीस से लेकर के पंद्रह सौ बयालीस ईस्वी तक दोस्तों याद रखेगा, मतलब कुल मिला के पांच साल का पीरियड था दोस्तों जो Kadir Shah गद्दी पर बैठा रहता है। किसके सहयोग से? Imad-Ul-Mulk के सहयोग से। गुजरात का शासक है दोस्तों वो Imad-Ul-Mulk, उसके सहयोग से दोस्तों ये बैठा रहता है। यहां पे लिख दूं क्या, इमादुल इमाद उल रहेगा, Imad-Ul-Mulk, ठीक है। Imad-Ul-Mulk की सहायता से दोस्तों ये मन्नू खां जो है Kadir Shah की उपाधि धारण करता है। अब देखिए Kadir Shah, चाहे Kadir Shah लिखे और चाहे यहां पर लिख दे क्या दोस्तों, मन्नू खां लिख दे, क्या लिख दे, मन्नू खां लिख दे, एक ही बात है, ठीक है। और ये याद रखिएगा, करा इसके शासनकाल में मालवा पर किसने हमला किया, ठीक है। देखिए ये किसके सहयोग से बैठा था दोस्तों, तो इसका तो किसी से झगड़ा था ही नहीं, Kadir Shah तो इसकी उपाधि थी और ये उपाधि दिया भी किसने था दोस्तों, तो याद रखिएगा गुजरात के शासक ने दिया था, ठीक है। उपाधि गुजरात के शासक गुजरात के शासक Imad-Ul-Mulk ने दिया था। किसने दिया था दोस्तों, इमाद उल ऐसे रहेगा, मुल्क मुल्क ने दिया दिया था, ठीक है। जब भैया गुजरात से इसका कोई लेना देना नहीं था तो भैया अचानक से मालवा पर हमला किसने कर दिया? भैया मालवा पर यहां पर हमला कर देता Akabar. कौन कर, सॉरी अकबर नहीं, अभी देखिए पहले यहां पर मालवा पर हमला करता है शेरशाह सूरी, ठीक है। पहले कौन करता है दोस्तों, शेरशाह सूरी यहां पर हमला कर देता है। अब आप कहेंगे सर मालवा पर शेरशाह सूरी, अरे भाई रुको थोड़ा सा, पीछे चलो थोड़ा सा। अभी मैंने यहां Medini Rai के बारे में बताया और आपको बताया राजा Medini Rai के साथ बाबर ने पंद्रह सौ अट्ठाईस में युद्ध किया था, पढ़ा आपने ना। और Medini Rai को जो है उपाधि किसने दिया था, तो राजा रायचंद्र ही इनका नाम था, इनको उपाधि मिली थी और यह उपाधि उन्हें Mahmood Khilzi Dwitiya जो कि राजा था, शासक था मालवा का, उसने दिया था। अब आपने पढ़ा कि Mahmood Khilzi की मृत्यु के बाद Kadir Shah राजा बन जाता है। Imad-Ul-Mulk उसे मन्नू खां को Kadir Shah की उपाधि देकर गद्दी पर बैठा था। कितने साल के लिए? पांच साल के लिए, बताया था ना, पांच साल के लिए। पंद्रह सौ सैंतीस में बैठता है बयालीस तक। ये सैंतीस से बयालीस वाले पीरियड को जरा याद करिए तो आपको पता चलेगा कि तीसरी में तो बाबर की मृत्यु हो गई, अब बचता है हुमायूं। हुमायूं को रोकने के लिए आ चुका था अफगान शासक, क्या नाम था दोस्तों, शेर खां। जी हां दोस्तों, शेर खां, जो आगे चल के शेरशाह सूरी के नाम से जाना जाता है। इसीलिए दोस्तों अब यहां पर एंट्री हो रही है किसकी, शेरशाह सूरी की, ठीक है। तो लिख रहा दोस्तों Kadir Shah के शासन पर मालवा पर हमला किसने किया, तो याद रखेंगे दोस्तों शेरशाह सूरी ने हमला किया था, ठीक है। और हमला करके यहां पर सुजात खां को, सुजाअत सुजाअत खां को सुजात खां को क्या कर दिया दोस्तों, राज्यपाल बना दिया। क्या बना दिया दोस्तों, यहां का राज्यपाल बना दिया। कहां का दोस्तों, मालवा का राज्यपाल बना दिया, ठीक है। यानी कादिर खां जो था दोस्तों, कादिर खां या Kadir Shah या मन्नू खां, अब इनकी कहानी यहां खत्म होने वाली है। लिख रहा है किसके शासनकाल में मालवा संगीत, नृत्य और त्योहारों का प्रमुख केंद्र बन गया। यहां पर नाम किसका आता, तो अब एंट्री होती दोस्तों यहां पर किसका, Baj Bahadur का। जी हां दोस्तों, Baj Bahadur की एंट्री होती है। Baj Bahadur बहुत ही बेहतरीन शासक था, संगीत में, नृत्य में और त्योहारों में उसकी बड़ी रुचि हुआ करती थी। बयालीस से लेकर के पंद्रह सौ बयालीस से लेकर के पंद्रह सौ इकसठ ईस्वी तक, जी हां दोस्तों इकसठ ईस्वी तक ये इसका टाइम पीरियड है Baj Bahadur का, ठीक है। और Baj Bahadur की बात करूं मैं तो Baj Bahadur दोस्तों कहा जाता है उस जमाने में जो Baj Bahadur है इसके बारे में कहा जाता है कि इसकी एक प्रेमिका थी। एक्चुअली में प्रेमिका कैसी थी, उसका नाम था Rupmati और वो नृत्य पेश करती थी इनके राज में, ठीक है। दोनों के बीच में मोहब्बत हो जाता है, प्यार चढ़ जाता है और एक राजा अपनी प्रेमिका से विवाह करने के लिए आतुर हो जाता है, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों भाई राजा था तो विवाह तो कर ही सकता है, तो अपनी प्रेमिका से विवाह कर लेता है। जी हाँ दोस्तों, यहीं से यहीं से यह अनोखे प्यार की कहानी शुरू होती है जिसे हम कहते हैं Baj Bahadur और Rupmati की कहानी। एक बात बताइए, जब प्रेमिका प्रेमी एक दूसरे को चाहते हैं और दोनों एक दूसरे से मिल भी जाते हैं तो फिर गलती कहां पर हो जाती, किस चीज की रोक लग जाती, कैसे यह प्रेम कहानी अधूरी हो जाती, सर वो जरा बताइए, ठीक है। अधूरी ऐसे हो जाती है कि Rupmati अपने जमाने में इतनी सुंदर महिला थी कि उसकी उसकी खूबसूरती की बातें दूर दूर देशों तक फैली हुई थी और यह बात किसी तरह अकबर के कान तक चली गई। किसके कान तक? अकबर के कान तक। और अकबर के बारे में सुनो, ये पंद्रह सौ बयालीस की बात करें तो पंद्रह सौ बयालीस जब ये गद्दी पर बैठा Baj Bahadur, उस समय अकबर पैदा हुआ था। पंद्रह सौ बयालीस वही है भाई, पंद्रह सौ उनतालीस में चौसा का युद्ध हुआ, बोलो हाँ, शेरशाह सूरी हुमायूं के बीच में होता है, ठीक है। शेरशाह सूरी हरा भी देता है हुमायूं को, ठीक है। पंद्रह सौ चालीस में और सेना लेकर हुमायूं फिर से लड़ने चला आता है शेरशाह सूरी से। बिलग्राम का युद्ध या उसे हम कन्नौज का युद्ध भी कहते हैं, उस लड़ाई में शेरशाह सूरी ने इसे हुमायूं को खदेड़ करके बाहर से बाहर भगा दिया, बाहर भगा दिया और बाहर जाके अमरकोट में दोस्तों अकबर का जन्म होता है। जी हां दोस्तों, अकबर पैदा होता है। तो जब ये राजा बना Baj Bahadur तब तो अकबर पैदा हो रहा है, लेकिन अकबर किसके संरक्षण में राजा बना था आगे चल के? तो जब हुमायूं की मृत्यु हो जाती है तो बैरम खां के संरक्षण में अकबर राजा चुना जाता है। मात्र तेरह चौदह साल की उम्र रहती है, ठीक है। अब वो राजा चुना जाता है, उसके बाद दोस्तों इकसठ तक आते आते दोस्तों ये Baj Bahadur से लड़ाई होती है। तो सोचो Baj Bahadur और Rupmati Rupmati की बात करें तो एज में अकबर से कितनी बड़ी होगी, लेकिन फिर भी अकबर चाहता है कि नहीं Rupmati मेरी होनी चाहिए, मेरे जीते जी Rupmati किसी की नहीं होगी, और यही अड़ंगा डालने आता है अकबर। अब देखिए अकबर की यहां एंट्री होने वाली है, फिर आगे बताता हूं कि प्रेम कहानी का क्या हुआ। लिख रहा दोस्तों मालवा का अंतिम शासक कौन था? तो याद रखें दोस्तों मालवा का अंतिम शासक यही Baj Bahadur था। जी हां दोस्तों, Baj Bahadur था जो पंद्रह सौ बयालीस से पंद्रह सौ इकसठ ईस्वी तक दोस्तों गद्दी पर बैठा रहा, ये Baj Bahadur, ठीक है, इसको याद रखेगा। इसका वास्तविक नाम क्या था? तो इसका वास्तविक नाम था बायजीद। क्या नाम था दोस्तों इसका वास्तविक नाम क्या था? तो याद रखेंगे बायजीद, बायजीद। जी हां दोस्तों, बायजीद इसका वास्तविक नाम था। चलिए आगे बढ़ते हैं। लिख रहा Baj Bahadur की प्रेमिका कौन थी? तो बता दिया भैया आपको कि इनकी प्रेमिका का नाम क्या था, Rupmati. जी हां दोस्तों, Rupmati इनकी प्रेमिका का नाम था और बहुत दूर दराज तक दोस्तों खूबसूरती की वजह से इनका नाम फैला था। लिख रहा मालवा पर आक्रमण का आदेश किसने दिया? तो याद रखेगा होता क्या है कि Baj Bahadur के पास अकबर ऐसे नहीं आता डायरेक्ट, ठीक है, अकबर एक पत्र भेजता है। जी हां दोस्तों, अकबर एक पत्र भेजता है Baj Bahadur को, ठीक है, और उस पत्र में आग्रह करता है कि यहां पर उसे शामिल कर लिया जाए, ठीक है, उसे शामिल कर लिया जाए। इस तरह से दोस्तों काम होता आगे बढ़ता है, ठीक है। अब देखिए आगे क्या होगा, बहुत ध्यान से एक एक चीजों को सीखिएगा, समझिएगा। अब वो पत्र भेजता है तो पत्र में लिखता है कि Baj Bahadur तुम हमारी अधीनता स्वीकार कर लो और Rupmati को हमारे दरबार में भेज दो। अब किसी प्रेमी से अगर उसकी प्रेमिका को मांगा जाए तो Baj Bahadur चुप बैठेगा क्या? Baj Bahadur भी एक पत्र का जवाब देता है, पत्र के माध्यम से लिखता है अगर तुम्हारी आ, मतलब कोई पत्नी हो तो या प्रेमिका हो तो उसे तुम मेरे दरबार में भेज दो। और यह बात अकबर को नागवार गुजरी कि एक छोटा सा राजा, ठीक है, मुगल सल्तनत पे दोस्तों क्या कर रहा है, हाथ फेर रहा है। और ऐसे में अकबर क्या करता है, मालवा पर आक्रमण का आदेश दे देता है। और यह आदेश किसे देता है दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट है। तो अकबर ने आदेश दिया, अकबर का सिपाह सालार, सिपाह सालार, देखिए सिपाह सालार मतलब क्या होता है, यानी हर जगह पे भाई अकबर तो मेन जगह बैठता था दिल्ली सल्तनत पर, तो आसपास के राज्यों में उसके छोटे छोटे सिपाह सालार होते थे जो अकबर के लिए काम किया करते थे। तो एक सिपाह सालार इसका भी था जिसका नाम था Aadam Khan. क्या नाम था दोस्तों? Aadam Khan, ठीक है, Aadam Khan याद रखेगा। ये उसी Aadam Khan को कहता, आदेश देता कि जाओ मालवा पर हमला कर दो, और इस Aadam Khan ने क्या कर दिया, मालवा पर हमला बोल दिया, ठीक है। और उस लड़ाई में दोस्तों Baj Bahadur की हार हो जाती है। जब Baj Bahadur हार जाता है और उसे बंदी बना लिया जाता है कि चलो तुमने अकबर को पत्र भेजा था ना, वो Baj Bahadur को बंदी बना के ले जाते हैं और Rupmati को आते बंदी बनाने। जब Rupmati को पता चलता है कि लोग हमें बंदी बनाने आ रहे हैं, तो Rupmati ने अपना जान दे दिया, हीरा खाकर, हीरा, हीरा में जहर होता है कहा जाता है, हीरा घोट कर दोस्तों अपना जान दे दिया। जब Rupmati मर गई, अकबर को बड़ा धक्का लगा। अकबर ने कहा ये मुझसे क्या हो गया, मतलब हम चाहते जरूर थे कि मेरा विवाह हो जाए, Rupmati हमें मिल जाए, लेकिन मतलब वहां पर उसको ग्लानि हुआ कि लगता मुझसे बहुत बड़ी गलती होगी, और Baj Bahadur को उसने क्या कर दिया, छोड़ दिया। तो अब एक सवाल ये बनता है दोस्तों, Rupmati तो मर गई, तो Rupmati की मृत्यु के बाद दोस्तों उसकी कब्र कहां है? तो जो राजधानी थी दोस्तों आ, मांडू, ठीक है, उसी के पास में एक जगह था Sarangpur. क्या है दोस्तों, एक Sarangpur जगह है। ये मांडू जो राजधानी दोस्तों, मांडू राजधानी के पास में दोस्तों Sarangpur था, राजधानी का हिस्सा ही था। वहीं पर दोस्तों इसकी कब्र बनाई गई रानी Rupmati. और ये कब्र बनवाया कौन दोस्तों, तो बाद में अकबर ही आके कब्र बनाता है। खैर Baj Bahadur को अकबर ने छोड़ दिया, अकबर ने कुछ नहीं किया, भैया तुम ऐसे ही प्रेमी हो, तुम्हारी प्रेमिका चली गई, अब तुमसे मतलब बदला लेना, मारना पीटना सब बेकार है, तो छोड़ देता Baj Bahadur को। Baj Bahadur भी वापस चला आता है और जब उसे पता चलता है Rupmati नहीं रही तो उसे लगता मेरे जीने का क्या फायदा, और उसकी कब्र पर सर पटक पटक कर वो भी अपना जान दे देता है। ये है अधूरी प्रेम कहानी, ठीक है। सर पटक करके Baj Bahadur ने भी दोस्तों अपनी प्रेमिका की याद में अपनी जान दे दिया। दोनों का मकबरा एक ही जगह पर बना हुआ है Sarangpur में। ये Sarangpur राजधानी मांडू के पास में स्थित है, याद रखेगा। लिख रहा Baj Bahadur और Rupmati के मकबरे का निर्माण किसने कराया, तो आगे चल के दोस्तों अकबर ने स्वयं, जी हां दोस्तों अकबर ने स्वयं, देखिए उसी की वजह से मरे भी लोग, ठीक है। और बाद में अकबर ने जो है इस मकबरे का निर्माण कराया था पंद्रह सौ अड़सठ ईस्वी में, ठीक है। काफी समय बाद दोस्तों मकबरे का निर्माण कराया। लिख रहा है राजा राजा Baj Bahadur के मकबरे का नाम क्या है और Rupmati के मकबरे का नाम क्या है, तो दोनों के मकबरे का एक एक नाम भी दिया गया वहां पर। एक को कहा गया दोस्तों Ashiq-E-Sadik, क्या कहा गया दोस्तों, Ashiq-E-Sadik. जी हाँ दोस्तों, Ashiq-E-Sadik इसके मकबरे पर लिखा हुआ है जो अकबर ने लिखवाया है। और याद रखिएगा Rupmati के मकबरे पर लिखा है Shahid-E-Wafa. क्या लिखा दोस्तों? Shahid-E-Wafa, जो वफा के लिए दोस्तों शहीद हो गई। चाहती तो अकबर के साथ विवाह करके कितने बड़े राजघराने में जा सकती थी, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। ये थी एक असली प्रेम कहानी, एक अधूरी प्रेम कहानी, ठीक है। तो इसे आप याद रखेगा और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। देखिए आज का सेशन ये समाप्त होता है काफी अच्छे तरीके से पढ़ते हुए। तो दोस्तों आइए, जब आप पेड बैच में आएंगे ना, फाउंडेशन बैच में, वहां और मजा आएगा। वहां तो हम लोग और ईजी मोड में दोस्तों बातचीत करते हैं और खेलते खाते दोस्तों आराम से टाइम कट जाता है। जैसे यहाँ टाइम पता चला कि आपको, ऐसे ही टाइम वहां कट जाता है। जब पढ़ाने वाला मजेदार होगा और पढ़ने वाला मजेदार होगा ना, तो सच में टाइम का पता तो नहीं चलेगा। चलिए आज की क्लास यहीं समाप्त होती है। बहुत सारे ऐसे विषय हैं जो पूरी तरह से आपको पढ़ा दिए गए हैं, ये उन्हीं के हैंड रिटन नोट्स हैं जिन्हें आप हमारे वेबसाइट या एप्लीकेशन से परचेज कर सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं दोस्तों अगले लेक्चर में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। जय हिंद, जय Bharat, thank you, thank you so much.